नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Namrata Srivastava आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल में। दोस्तों, कमजोरी, थकान यानी डेबिलिटी आजकल की एक बहुत बड़ी समस्या है। चाहे महिलाएं हों, पुरुष हों, कमजोरी और थकान से बहुत परेशान रहते हैं। तो इसी संदर्भ में एक होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका नाम है एसिड फॉस। आज के वीडियो में हम जानेंगे एसिड फॉस मेडिसिन के बारे में कि इसके क्या खास खास लक्षण होते हैं, मुख्य रूप से किन बिंदुओं के आधार पर इस दवा को जब दिया जाता है तो इसके बहुत ही अच्छे परिणाम देखने को मिलते हैं और कई सारी बड़ी बीमारियां जैसे कि ऑस्टियोमाइलाइटिस, डायबिटीज़ या फिर सेक्सुअल weakness में भी ये दवा बहुत ही अच्छा अपना असर दिखाती है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो मेडिसिन है एसिड फॉस, एसिड ग्रुप की मेडिसिन है, यानी कि इसे एक एसिड से बनाया जाता है और इसीलिए इसके जो सब्जेक्ट होते हैं, जिन लोगों को ये मेडिसिन सूट करती है, वो देखने में काफ़ी दुबले पतले होते हैं। इस अगर मेडिसिन के एसेंस की बात की जाए, यानी कि सिर्फ एक शब्द में अगर इस मेडिसिन के बारे में बात की जाए तो वो है डेबिलिटी, यानी कि weakness, कमजोरी और थकान। तो इस तरीके के लक्षण से अगर किसी व्यक्ति के अंदर दिखाई देते हैं, वो व्यक्ति देखने में काफ़ी दुबला पतला सा दिखाई देता है, साथ ही साथ वो मानसिक रूप से बहुत ही उदास और थका हुआ रहता है, तो उस तरीके के व्यक्ति को ये मेडिसिन बहुत अच्छा सूट करती है। इसकी जो फिजिकल weakness देखने को आपको मिलती है, ये ऐसे ही नहीं आ जाती है। इस फिजिकल weakness के पीछे लंबे समय की चली आ रही मेंटल weakness होती है। यानी कोई व्यक्ति अगर लंबे समय से परेशान हो, थकान से ग्रस्त रहता हो, हमेशा कोई ना कोई बातें उसके मन में चलती रहती हों और एक ऐसी उदासी उसके मन में घर कर जाती है जो निकलने का नाम नहीं लेती है, तब धीरे-धीरे करके मानसिक लेवल से हटकर, मानसिक पटल से हटकर ये जो बीमारी है वो शारीरिक पटल पे आ जाती है और इसी वजह से शरीर कहीं ना कहीं दुर्बलता के लक्षणों को दिखाने लगता है। एसिड फॉस का जो पेशेंट होता है वो देखने में काफ़ी दुर्बल होता है और बहुत ही एब्सेंट माइंडेड होता है। आप बात तो कहीं उससे कुछ कर रहे हैं लेकिन वो जवाब पूरी तरीके से सही तरीके से नहीं दे पा रहा है, या फिर बात करते वक्त वो इधर उधर देख रहा है, कुछ भी याद नहीं रहता, तुरंत अभी बात किए उसके बाद वो भूल गया। इसके अलावा बहुत ही थकान महसूस होती है, किसी से बात करने का भी मन नहीं करता है। इस तरीके का इनडिफरेंस अगर देखा जाता है, आप उससे बात कर रहे हैं लेकिन उसको बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो इस तरीके की इनडिफरेंस की जो कैरेक्टरिस्टिक होती है ये भी एसिड फॉस की एक बहुत खास लक्षण मानी जाती है। सिर में बहुत भयंकर दर्द होता है, क्रशिंग टाइप का हेडेक होता है और जो टेम्पल्स होते हैं, ये जो कनपट्टी होती है, इसके ऊपर बराबर दबाव बना रहता है।
इसके साथ ही साथ आंखों पर एक बहुत विशेष लक्षण दिखाई देता है एसिड फॉस का, जो कि इसका एक कह लीजिए कि मार्कर है। इससे बहुत ही हम क्लियर तरीके से पता लगा सकते हैं कि ये एसिड फॉस का पेशेंट है। आजकल की जो परिवेश है इसमें ये सिम्टम बहुत कॉमन है और वो ये है कि आंखों के अराउंड, आंखों के चारों तरफ काले घेरे दिखाई देते हैं। अक्सर लड़कियां, महिलाएं, पुरुष, लड़के, बच्चे सब पूछते हैं कि डॉक्टर साहब हमारी आंख के नीचे काला घेरा हो गया है, क्या ये ठीक हो सकता है? क्या कोई क्रीम आपके पास है? क्या कोई ऐसा लोशन है जिसको हम लगा के ये ठीक कर लें? लेकिन सच्चाई क्या है कि वो जो कमी आपके अंदर पैदा हुई है वो आपका सिर्फ एक प्रतिबिंब है कि आपके अंदर बहुत सारी जो सिस्टम्स हैं, बहुत सारी जो सर्कुलेशन है वो सही तरीके से फंक्शन नहीं कर रहा है। इस बात को समझने की ज़रूरत है जिससे कि उस प्रॉब्लम को जड़ से ठीक किया जा सकता है। इसके अलावा जो अर्ली लाइफ होती है, जो टीनेजर लाइफ होती है, उस दौरान वो काफ़ी गलतियां करते हैं और इस वजह से उनका जो फ्यूचर लाइफ होती है, जब वो बड़े होते हैं तो उससे उनके सेक्सुअल ऑर्गन्स काफ़ी वीक हो जाते हैं। इसके अलावा खांसी की अगर बात की जाए, अगर उसके चेस्ट Symptoms की बात की जाए तो एक विशेष प्रकार की सूखी खांसी आती है, बहुत इरिटेटिंग सा कफ होता है और स्टर्नम के पीछे उनको दर्द होता है। और इसीलिए इसी खास लक्षण को देखते हुए ट्यूबरकुलोसिस के पेशेंट को भी इस दवा को अगर सिम्टोमेटिकली सिलेक्ट किया गया है तो दिया जा सकता है। बालों पर एक बहुत विशेष असर देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है कि समय से पूर्व बाल सफ़ेद होने लगते हैं। अभी उम्र कम है, उम्र काफ़ी कम है, लेकिन इसके बाल भी बाद भी बाल पक रहे हैं, बाल असमय झड़ रहे हैं। ये भी एक बहुत ही विशेष लक्षण है जो आजकल के बच्चों में देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर एक्सट्रीमिटीज़ की बात की जाए, अगर इसके स्केलेटल सिस्टम की बात की जाए तो हाथों और पैरों में काफ़ी ज़्यादा ऐंठन होती है। खास तौर से जो अपर एक्सट्रीमिटीज़ हैं, ऊपर की जो बाहें हैं, साथ ही साथ जो रिस्ट जॉइंट है, इसमें बहुत तेज़ी से क्रैम्प्स होते हैं। ऑस्टियोमाइलाइटिस नाम की जो हड्डियों की बीमारी होती है, जिसमें बहुत तेज़ पैरों में दर्द होता है, खास तौर से रात में जो है ये दर्द बहुत बढ़ जाता है। ऐसे लगता है कि जैसे हड्डियों को कोई खुरच रहा हो, ऐसा पेन, स्क्रेपिंग पेन होता है। ये भी एसिड फॉस का एक बहुत खास लक्षण माना जाता है। दोस्तों, एक बहुत विशेष लाइफस्टाइल डिजीज डायबिटीज़ के बारे में भी आपको को रिलेट करके इसको बताना चाहती हूँ। डायबिटीज़ का एक बहुत खास सिम्टम होता है कि पेशेंट को पॉलीयूरिया होती है, यानी कि वो बार-बार यूरिन के लिए जाता है। खासतौर से जो फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन होता है वो रात के समय में बढ़ जाता है, यानी कई बार उसे रात में उठकर यूरिन के लिए जाना पड़ता है।
यही सिम्टम यही सिम्टम खास यही सिम्टम एसिड फॉस के पेशेंट्स में भी देखने को मिलता है। यूरिन कई बार जाने से पेशेंट बहुत वीक हो जाता है, रात में बार बार यूरिन जाना पड़ता है और यूरिन में फॉस्फेट का रिसाव होता है, यानी फॉस्फेट्यूरिया भी होने लगता है। तो इसीलिए डायबिटीज़ के केस में जहां पॉलीयूरिया की शिकायत है, पेशेंट बहुत ही दुर्बल है, ज़रा भी खाने पीने में उसकी रुचि नहीं है, या फिर वो दिन पर दिन उसका जो स्वास्थ्य है वो गिरता चला जा रहा है, तो वहाँ पर भी एसिड फॉस को दिया जा सकता है। बात करते हैं इसके सेक्सुअल स्फीयर की, क्योंकि धीरे धीरे करके इन सारी वीकनेसेस की वजह से जो उसकी सेक्सुअल पावर है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, वो काफ़ी डाउन होने लगती है। पुरुषों में इम्पोटेंसी की प्रॉब्लम हो सकती है, प्रोस्टेटोरिया की प्रॉब्लम हो सकती है, यानी कि जब स्टूल डिस्चार्ज होता, होता है तो प्रोस्टेटिक फ्लूइड भी बाहर आ जाता है। इसके अलावा यूरिक एसिड की भी प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि यानी यूरिक एसिड डायथेसिस की वजह से पेशेंट को जो है यूरिक एसिड जो है क्रिस्टल्स बनने लगते हैं, जिसकी वजह से किडनी स्टोन्स का फॉर्मेशन भी होने लगता है। तो इस तरीके के Symptoms मेल्स में देखने को मिलते हैं। फीमेल्स की अगर बात की जाए तो फीमेल्स में जब डिलीवरी हो जाती है, यानी डिलीवरी के बाद जो है बहुत ज़्यादा थकान और weakness देखने को मिलती है। ब्रेस्ट फीडिंग का जब टाइम आया तो अच्छे से मिल्क फॉर्मेशन ही नहीं होता है और इसकी वजह से बच्चे का पेट भी नहीं भर पाता है। खासतौर से अगर मेंसेस इशू हो गया है तो मेंसेस बहुत ही ज़्यादा हैवी होता है, जिसकी वजह से फिर वापस से थकान होने लगती है। लिकोरिया की अगर बात की जाए तो लिकोरिया जो होता है काफ़ी वाटरी होता है, थिन होता है और उसकी वजह से जो कपड़े होते हैं उस पर स्टेनिंग भी हो जाती है। तो ये थे कुछ एसिड फॉस से जुड़े हुए Symptoms जो कि बहुत ही ज़्यादा पिक्यूलियर नेचर के होते हैं और इन पिक्यूलियर नेचर के हिसाब से, इन पिक्यूलियर कैरेक्टरिस्टिक के हिसाब से अगर मेडिसिन को प्रिस्क्राइब किया जाता है तो काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलता है। बात करें अगर इसके डोज की और इसकी potency की, तो सबसे ज़्यादा इसे मदर टिंचर के फॉर्म में इस्तेमाल किया जाता है। इसे 10 बूंद आधे कप पानी में सुबह शाम लिया जा सकता है, या फिर इसकी 30 potency या 6 potency भी इस्तेमाल की जा सकती है। इसमें इसको तरीका रहेगा कि 6 और 30 में अगर लेना चाहें तो सिम्टम के अकॉर्डिंग दो दो बूंद करके सुबह दोपहर शाम लिया जा सकता है। दोस्तों, लो पावर में देने का मतलब होता है कि लो पावर में देने से किसी भी मेडिसिन का बहुत ज़्यादा कोई दुष्प्रभाव देखने को नहीं मिलता, और अगर काफ़ी सारे Symptoms नहीं भी मिल रहे हों, उसमें से अगर 3-4 भी मिल रहे हों तो भी वो मेडिसिन एक अच्छा असर दिखाती है। अगर किसी भी मेडिसिन के Symptoms बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं तभी उसको हाई पावर में 200 या 1 एम में दिया जाता है।
उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का एसिड फॉस पे बेस्ड वीडियो, जो कि एक बहुत ही मार्वलस मेडिसिन है होम्योपैथी की और कमजोरी, थकान, डेबिलिटी को जड़ से मिटाने में मदद करती है, ये आपको काफ़ी पसंद आया होगा, आपने कुछ आज नया सीखा होगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इसे शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली में, and please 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 channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरीके के एजुकेशनल वीडियोस आपको आगे भी देखने को मिले। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, फिर मिलूंगी आपसे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।